हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आप तक पहुंच सके। दोस्तों, जैसा आप सभी को पता है, हमने अपने इस चैनल पर जो पेनी स्टॉक्स हैं, जो अच्छे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग पेनी स्टॉक्स हैं, उनकी एक सीरीज चलाई हुई है। आप चैनल पर विजिट करके वो पेनी स्टॉक्स देख सकते हैं। तो चलिए आज हम इस सीरीज को आगे बढ़ाते हुए मैं लेकर आया हूं आपके लिए एक और अच्छा पेनी स्टॉक जिसका नाम है जय माता ग्लास कंपनी। अगर दोस्तों आज की परफॉर्मेंस की मैं इस कंपनी की बात करूं तो आप देख सकते हैं अपर सर्किट हमें देखने को मिला है। पिछले पाँच दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो क्या ज़बरदस्त 25% के आसपास इसने रिटर्न्स निवेशकों को दिए हैं। एक महीने की बात करें तो एक महीने में 76% के आसपास आप यहाँ रिटर्न्स देख सकते हैं। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो में पहले तो हम इस कंपनी के फंडामेंटल्स को जानेंगे और देखेंगे कि क्या हमें इस स्टॉक को अभी बाय करना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए। चलिए सबसे पहले तो जैसे आपको नाम से क्लियर हो रहा है, ग्लास मैन्युफैक्चरिंग ट्रेडिंग में ये कंपनी काम करती है। मार्केट कैप के अगर लिहाज से बात करूं तो बहुत ही छोटी कंपनी है, सिर्फ पाँच करोड़ का मार्केट कैप है। करंट प्राइस आप देख सकते हैं 52 वीक हाई पर ये कंपनी अभी चल रही है। रिटर्न ऑन इक्विटी 5.95% है, बुक वैल्यू 0.31, फेस वैल्यू कंपनी की 1 है। तो पैरामीटर्स हमें ठीक ठाक कंपनी के अभी नज़र आ रहे हैं। आगे दोस्तों हम कंपनी की अच्छी चीज़ ये है कि कंपनी डेब्ट फ्री है। अब आता है कि जो कंपनी के मीन्स पिछले जो इन्होंने प्रॉफिट और लॉस पिछले पाँच छः साल का डाटा हम देखेंगे, उसके बाद हम आगे की डिसीजन इस पर लेंगे। सबसे पहले अगर हम मार्च 14 से बात करें तो मार्च 14 में आप देख सकते हैं कंपनी का जो नेट प्रॉफिट था वो लॉस में था, 0.35 करोड़ का कंपनी को लॉस हुआ था। मार्च 15 में 0.30 का कंपनी को लॉस हुआ था। वहीं अगर मैं मार्च 16 में बात करें तो 0.15 करोड़ का लॉस हुआ था। मार्च 17 में 8.26 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। यहाँ ये प्रॉफिट है दोस्तों, ये अदर इनकम से आया हुआ प्रॉफिट है, तो इसको आपको यहाँ थोड़ा समझना होगा। वहीं मार्च 18 की बात करें तो 0.5 करोड़ का प्रॉफिट था। मार्च 19 0.23 करोड़ का प्रॉफिट, मार्च 20 0.02 और अभी 0.60 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी को हुआ है। तो मीन्स ओवरऑल अगर बात करें तो कंपनी का जो प्रॉफिट है वो हमें ग्रोविंग मोड में नज़र आ रहा है। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में। कंपनी में 44.53% की होल्डिंग प्रमोटर्स लिए हुए बैठे हैं। वहीं अगर एक और आप इंटरेस्टिंग फैक्ट यहाँ देख सकते हैं, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस डीआईज की इसमें 8.28% की अच्छी खासी हिस्सेदारी है। वहीं पब्लिक की इसमें 47% की हिस्सेदारी अभी बनी हुई है। आगे दोस्तों हम कंपनी के मीन्स हम बैलेंस शीट पर एक नज़र डाल लेते हैं। कंपनी के अगर मैं रिजर्व्स की बात करूं, रिजर्व्स आप देख सकते हैं कंपनी के नेगेटिव में हैं, लेकिन अच्छी चीज़ ये है कि वो नेगेटिव जो है वो अभी हमें लगातार कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। पहले जो रिजर्व्स मार्च 17 में 8 करोड़ नेगेटिव में थे, घटकर साढ़े सात, देन सात point two eight, then seven point three और अभी six point six four. Means reserves negative में ज़रूर हैं, लेकिन उनको कंपनी कम करने में लगी हुई है। आगे हम बात कर लेते हैं लॉन्ग टर्म बोरोइंग की। तो कंपनी पर लॉन्ग टर्म में एक रुपये का भी कर्ज नहीं है। ये कंपनी के लिए बहुत ही अच्छी और बढ़िया चीज़ है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग आप देख सकते हैं कंपनी के ऊपर शॉर्ट टर्म में भी एक रुपये का कर्ज नहीं है। अगर कंपनी के मैं कैश और कैश इक्विवेलेंट की बात करूं तो आप देख सकते हैं 0.39 करोड़ का कैश कंपनी के पास अवेलेबल है। वहीं एसेट्स भी आप देख सकते हैं कंपनी के पास इस समय टोटल 4.77 करोड़ रुपए के एसेट्स अवेलेबल हैं। तो अगर मैं जैसा हमने प्रॉफिट लॉस और बैलेंस शीट से हमने देखा तो हमें कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं, जिस हिसाब से कंपनी बहुत छोटी है उस हिसाब से हमें कंपनी के फाइनेंशियल्स अच्छे नज़र आ रहे हैं। अब दोस्तों मैं आपको ट्रेडिंग वॉल्यूम का डाटा दिखाना चाहूँगा। अगर हम वॉल्यूम ट्रेडिंग का डाटा देखें तो आप यहाँ देख सकते हैं कि पिछले एक मंथ में एवरेज 2 लाख शेयर्स की ट्रेडिंग का था, लेकिन पिछले एक वीक से आप देख सकते हैं ढाई गुना जो ट्रेडिंग है वो इस स्टॉक में बढ़ चुकी है। कल भी आप देख सकते हैं 5 लाख और आज भी आप देख सकते हैं कि 5 लाख शेयर्स की ट्रेडिंग इस कंपनी में हमें होते हुए दिखाई दे रही है। तो ओवरऑल अगर मैं कंपनी की परफॉर्मेंस की बात करूं तो कंपनी हमें ठीक-ठाक अच्छा परफॉर्म करती हुई नज़र आ रही है। देखिए दोस्तों, मैं ये बात पहले ही बता देता हूँ, सिर्फ इस कंपनी का जो मार्केट कैप है वो सिर्फ 5 करोड़ का है। तो ये एक रिस्की, बहुत ही ज़्यादा रिस्की कंपनी है, क्योंकि बहुत ही छोटी ये कंपनी है। और ये जो इस तरह की कंपनीज होती हैं, या तो ये जो कंपनीज हैं कुछ ही सालों में आपको इतने मल्टीबैगर रिटर्न्स कमा कर दे सकती है जितने शायद आप अपनी पूरी लाइफ में नहीं कमा सकते, नहीं तो आपके पैसे को भी ये डुबो सकती हैं। वैसे तो आप देख ही सकते हैं कि स्टॉक का प्राइस कितना सा है, पचास पैसे का ये शेयर है जो अभी हमें देखने को मिल रहा है। और ये जो शेयर है पिछले कुछ समय से लगातार तेज़ी में हमें बना हुआ दिखाई दे रहा है। बट अगर आप इसमें निवेश करते हो तो आप अपनी जो रिस्क टेकिंग एबिलिटी है उसके हिसाब से इसमें निवेश कर सकते हो। मेरे हिसाब से अगर आपको एक रुपये में यहाँ दो शेयर मिल रहे हैं तो कोई बुराई भी नहीं है इस कंपनी के उठाने में। मैं अगर अपनी पर्सनली बात करूँ तो मैं इस कंपनी को उठाने जा रहा हूँ, क्योंकि पचास पैसे का शेयर है। आज का समय में पचास पैसे में तो आप देख ही सकते हैं कि क्या आता है। और यहाँ हमें जो जय माता ग्लास है इस कंपनी के शेयर्स हमें मिल रहे हैं। और कंपनी के हमने फाइनेंशियल्स देख लिए, कंपनी की प्रॉफिट लॉस शीट देख ली, तो ओवरऑल कंपनी हमें ठीक ठाक नज़र आ रही है। नहीं तो जो इतनी छोटी कंपनीज होती हैं उनके तो बुरा हाल होता है, बट ये कंपनी फिर भी बहुत अच्छी हमें यहाँ नज़र आ रही है। और अगर आप इसमें अपनी रिस्क टेकिंग एबिलिटी के हिसाब से माल उठाते हो, जितना आपका मीन्स रिस्क टेकिंग एबिलिटी जितना आप ले सकते हो, और मैं तो यही कहूँगा अगर आप इसमें स्टॉक उठाते हो तो आप उन पैसों को जो आप इसमें लगाते हो तो एक बार आप उनको मरा हुआ समझना, क्योंकि ये जो कंपनीज होती हैं या तो ये आपके दस रुपये को जीरो भी कर देती हैं या ये आपके दस रुपये को एक हज़ार भी कर सकती हैं। तो दोस्तों ये डिसीजन आपको लेना है, आप अपनी research भी कर सकते हैं, अपने फाइनेंशियल एक्सपर्ट से सलाह भी ले सकते हैं, बट मैं तो इस कंपनी में मेरा तो इंटरेस्ट थोड़ा जगह है और मैं इस कंपनी में निवेश के लिए तैयार हूँ। आपकी क्या राय है इस कंपनी पर, आप comment सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।